Hi guys, welcome to youtube and welcome to C++ tutorials for beginners तो आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे Cout keyword के बारे में तो Cout हमारे पास एक keyword है C++ के अंदर Cout keyword की मदद से हम display करवा सकते हैं text को variable के अंदर जो stored data है उसको हम show करवा सकते हैं और तो और हम numbers को show करवा सकते हैं तो display करवाने के लिए use किया जाता है Cout in C++ तो किस तर सी use करना है वो मैं आपको बताता हूं तो file में जाएंगे new file create करेंगे तो file create कर लिए और यहाँ basic structure लिख देते हैं हमारे C program का तो सबसे पहले head of file लगीगी ISO stream उसके पाद using name space std standard library लग गई fit mail function जो की contain करेगा हमारा सारे को सारा code curly braces के नदर सारा code आएगा अब हमारा और इसको मैं return 0 कर दूँगा ताकि हमारा program अच्छे से run करें तो हमें बता लगे तो हम सीख रहे हैं Cout Cout use होता है display करवाने के लिए text बगए रहा हो Cout तो keyword हमने define कर लिया अब हमें बता है कि यह क्या करता है यह चीजों को display करवाता है इधना पता लग गया उसके बाद हमें suppose करो कि हमें कोई text को show करवाना है तो हम क्या करते हैं हम सीधे quads के अंदर कोई text नहीं लिखते हैं सीधे quads के अंदर हम text नहीं लिखेंगे अपना basically हम क्या करते हैं हम cout and हमारी जो string है या फिर जो variable है जो कुछ भी हम कर रहें उन तोनों को हमें separate करवाना है तो separate करवाने के लिए यहां पर हम use करते हैं stream insertion sign stream insertion operator का जो की है less than का sign दो बार दो बार लगाएंगे अब इसके आगे हम हमारी क्या लिख सकते हैं string तो string में मैं लिख दूंगा text type text type text here और यह चीज़ जो है display हो जाएगी और semicolumn last में इससे end करते हम basically हमारी line को जो statement है उसको end करते हम semicolumn से तो एक बार फिर से repeat कर लेता हूं see out एक keyword है जिसकी मिदल से हम display करते हैं text को फिर हमें क्या करना पड़ता है हमारे keyword okay और हमारी string यानि कि जो भी quotation के इंदर text है उनको separate करना है और separate करने के लिए हम क्या use करते हैं stream insertion sign okay stream insertion sign का और अब हम execute में जाएंगे compile and run कर देंगे and इसको save करना है okay bla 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 नाम दे दिया dot cpp save and automatically यह रना हजाएगा और यह हो गया और यहां पर हमारे पास output आगई type text है तो इस तरह से see out काम करता है आप variable के अंदर जो data है उसको भी store show कर वा सकते हो okay तो for example int okay int integer type variable यह पर create करूँगा मैं इसके अंदर मैं लिख दूँगा number equal to 107 okay 107 okay 107 value को मैं इसके अंदर store करवाया okay अब मुझे अगर 10 value display करवानी है तो मैं cout के अंदर variable लिखूँगा number okay क्यूंकि number contain करता है 107 तो execute compile and run और result आगया हमारे पास 107 तो इस तरह से यह चीज़ काम करती है basically हमारे पास okay आप बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं for example आप यहां पर एक और int बना सकते हैं और इस पर लिख सकते हैं number equal to one okay इसके अंदर one store करवा दिया एक काम करते हैं number है इसको number one करते हैं और इसको number two okay और एक और चीज़ आप सेम नेम का variable बार बार नहीं create कर सकते होगे और यहां पर इसके इंदर five और इसके इंदर भी five okay और यहां पर मैं क्या करूंगा c out के इंदर मैं c out के इंदर लिख दूँगा number one plus number क्या number two okay तो result आना चाहिए क्या हमारे पास ten because five जो number one है contain करता है five को और number two भी contain करता है five को और बीच में लगा है plus का sign तो यह दोनों values plus बजाएंगे और result आजगा हमारे पास क्या 10 और result आजगा हमारे पास ten okay तो इस तरह से जो है हमारे पास c out काम करता है okay तो c out keyword यूज रता है display करवाने के लिए चीज़ों को और आप multiple चीजे कर सकते हो for example numbers string एक साथ कर सकते हो okay बस आपको करना क्या पढ़ता है variables और जो strings है okay उनको separate करना पढ़ता है सेपरेट करने के लिए क्या यूज करते है stream insertion operator तो stream insertion operator लगेगा और उसके बाद यह सेपरेट है जागे result okay और result आएगा हमारे पास five compile and run result आया five okay result five output पे आ गया तो इस तरह से आप strings variables इनको एक साथ यूज कर सकते हो बस आपको separate करना पढ़ता है किसकी मदद से stream insertion operator की मेंसे so thank you so much for watching this video please like share and subscribe bye take care कोई question हो तो आप comment section में पूछ सकते है bye bye take care और एक और चीज मैं आपको बचा दूँ अगर आपने मेरी previous video नहीं देखे तो वह भी देख लिजिए उसके अंदर मैंने detail में बताया था okay थोड़ा बहुत इसके बारे में okay so thank you so much take care now